अतीक एहमत और अश्रफ का शौरूप रानी अस्वताल के पोस्माटम हाउज में रख्था हुआ है इसी पोस्माटम हाउज में दोनों का शौ रख्था गया है माना जा रहा है अब से लगबग एक घंटे के बाद जो पोस्माटम की प्रक्रिया है वो शुरू होगी जो डॉक्टर्स की टीम है वो कुछ देर में यहाँ पहुच जाएगी एक डॉक्टर है जिनकी यहाँ पर डूटी लगाई ली थी वो मौके पर पहुच चुक है उनका कहना है कुछ देर के बाद जो तमाम डॉक्टर है वो आएंगे और जो विशेश पॉसमाटम होता है उसमें एक गहंटा लगता है और एक से दो घंटे में यह पूरी पूसमाटम की प्रक्रिया खत्म हो जाएगी फिलुच अब पूसमाटम नहीं शुरू है मांणा जा रहा है कि कुछ देर के बाद लगबग एक से डिल घंटे के बाद अतीक एहमद और अश्रफ की बॉड़ी का पोस्माटम शुरू होगा क्योंकि दो बॉड़ी है तो हो सकता है इस पूरे प्रोसीजर में तीन से चार घंटे लग जाए फिल हाल पुलिस के तमाम अलाधिकारी लगातार पोस्माटम हाउस पहुच रहे हैं कुछ देर पहले अब से कुछ देर के बाद अतीक एहमद और अश्रफ की बॉड़ी का पोस्माटम सुरूब रानी के इसी मौर्चरी में शुरू होगा